सुपरस्टार salman khan आने वाले 27 दिसंबर को चौवन साल के होने जा रहे हैं। बॉलीवुड के भाईजान ने हाल ही में दिए एक इंटरव्यू में बताया कि वे इस बार अपना जन्मदिन किस तरह से मनाना चाहते हैं। फिल्म इंडस्ट्री के टाइगर भले ही आजकल अपनी आने वाली फिल्म दबंग तीन के प्रमोशन में व्यस्त हैं, लेकिन वे अपना जन्मदिन बहुत ही सादे तरीके से मनाना चाहते हैं। हालांकि हर साल की तरह इस साल भी उनके चाहने वाले जन्मदिन के मौके पर उन्हें बधाइयां देने के लिए salman khan के घर के सामने हजारों की तादाद में इकट्ठा होंगे। सलमान ने तय किया कि वे जन्मदिन अपने परिवार वालों और दोस्तों के साथ मनाएंगे। हालांकि इस बार वे अपने फैंस से भी जन्मदिन के दिन मुखातिब होंगे। हालिया इंटरव्यू के दौरान उन्होंने कहा कि वे इस जन्मदिन पर छोटी बहन अर्पिता के साथ दिन बिताना चाहते हैं। आपको बता दें कि सलमान अर्पिता को बहुत ज्यादा चाहते हैं और अर्पिता के लिए भी वो बहुत खास हैं। अर्पिता जो कि दोबारा गर्भवती है, ने अपने पति आयुष शर्मा के साथ मिलकर तय किया कि वे अपने दूसरे बच्चे को 27 दिसंबर को ही इस दुनिया में लेकर आएंगे। ये उनकी तरफ से सलमान को दिए जाने वाला एक अनूठा तोहफा है। दर्शकों को बता दें कि सलमान अर्पिता के पहले बेटे आहिल के भी बहुत करीब हैं। सोशल मीडिया पर उनकी और आहिल की कई तस्वीरें और वीडियोस वायरल होते रहते हैं। जहां तक दबंग तीन की बात है तो इस मूवी के पोस्टर्स और टीजर्स पहले ही काफी अटेंशन हासिल कर चुके हैं। prabhudeva द्वारा निर्देशित इस फिल्म में salman khan, sonakshi sinha और अरबाज खान अपने पुराने रोल्स में तो नजर आएंगे ही, साथ ही sai manjrekar और kicha sudeep जैसे नए चेहरे भी दिखेंगे। साई इस फिल्म से फिल्म इंडस्ट्री में डेब्यू कर रही हैं।